उत्रपरदेश की राजधानी लखनाओं में एक कार्यकरम के दोरान समाजवादी पायटी के तिगज नेता स्वामी परशाद मोरिया पर एक युवक नी जोता फैका वहीं सपाकार्यकरताओं ने आरोपी को पकड़ लिया और जम कर पिटाई कर दे मोके पर मौझूद पुलिस पर भी सपाकार्यकरता बढ़क गए हाला कि पुलिस ने युवक को हिरासत में ले लिया है पुलिस उससे उस्ताज कर रही है बता दें आरोपी युवक का नाम आका सैनी है बताया जा रही है कि युवक वकील के बेश में आये था हाला कि स्वामी परषाद मौर्या तक जोटा नहीं पहुच पाया और वहें बालबाल बच बच गई वहीं आपको बता दें यूबक की इस हरकत से कार्यकरम में अफ्रात तफ्री का माहूल हो गया दरशल लखनों में समाजवादी पायटी पिछड़ा वर्ग महा सम्मेलन आयोजित करा रही है इसी समेलन में पायटी के महा सचीर स्वामि परशाद मोरिया कर्यकरताओं को सम्मोदित करने पहुचे थे हाला कि अभी तक इस हमले को लेकर स्वामि परशाद मोरिया ने अब तक कोई बयान नहीं दिया है बता दें सुभास्पा के राष्टी अध्याक्स ओमपरकाश राजभर ने समाजवादी पार्टी पर आरोप लगाते हुए कहा कि आद जो स्वामी परशाद मौरिया पर हमला हुआ है वह कुद समाजवादी पार्टी ने ही करवाया है यह दली तो पिछडों के साथ अन्याय है हाली में स्वामी परशाद मौरिया ने रामचरी तर्मानस की चोपाईयों को लेकर आपत्ती जनक बयान दिया था सपानेता ने कहा था कि रामचरी तर्मानस में जो आपती जनक सोपाईयां हैं उन्हें हटा देना चाहिए क्योंकि जाती सोचक सब्दों का इस्तिमाल हुआ है ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रही है इन खबर के साथ